जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या कहा, a sum become 2916 in 2 year at 8% per annum compounding interest, the simple interest at 9% per annum per annum for 3 year on the same amount will be. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि एक, आ, एक अमाउंट जो है वो 2916 बन जाता है दो साल में 8% कंपाउंडेड एनुअली। तो एग्जामिनर पूछ रहा है जो अमाउंट पे आपने कंपाउंड एनुअली दिया है उसी अमाउंट पर 9% तीन साल के लिए साधारण ब्याज कितना होगा। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो इस क्वेश्चन में जो मेरे को 8% दे रखा है इसी को हम लोग यूज करेंगे, परसेंटेज मेथड से करेंगे। देखिए 8% का मतलब होता है 8 बाय में 100, तो ये कितना हुआ चार दूनी आठ और चार पच्चीस सौ, यानी कि अगर उसके पास स्टार्टिंग में पच्चीस रुपये थे तो साल के एंड में जो उसके पास होंगे वो सत्ताईस रुपये हो जाएंगे। अब वो दो साल के लिए बोल रहा था, दोनों का स्क्वायर कर दीजिए, इसका स्क्वायर कर दीजिए, इसका स्क्वायर कर दीजिए। ये कितना होगा मेरे पास सिक्स टू फाइव हो जाएगा और ये कितना होगा सेवन टू नाइन हो जाएगा। अब ये सेवन टू नाइन है, बट एग्जामिनर क्या कह रहा है, कितना है वो आपका 2916 है, तो नौ, नौ चौक छत्तीस यानी कि चार से, से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ चौक छत्तीस का छः हासिल लगा आपका तीन, चार दूनी आठ तीन ग्यारह, सात चौक अट्ठाईस उनतीस, तो चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे भी आप चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो सिक्स टू फाइव इंटू में आपका फोर आ जाएगा, ये फोर आ जाएगा। ये क्या है मेरे पास में प्रिंसिपल अमाउंट आ गया। अब एग्जामिनर ने मुझसे कहा कि नाइन परसेंट निकालिए इसका, तो नाइन बाय में हंड्रेड में यहाँ पे डायरेक्ट करूंगा, इंटू में थ्री ईयर के लिए तीन से मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। तो ये, ये, ये चार और पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस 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 छः सौ पच्चीस, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये क्या होगा पच्चीस तीन पचहत्तर इंटू में नाइन, तो नौ पंजे पैंतालीस चार, नौ छः चौवन नौ सौ तिरसठ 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 और चार होता है मेरे पास में आपका सड़सठ, सड़सठ, यानी कि छः सौ पिचहत्तर रुपये इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर देख लेते हैं कि ये कैसे किया। यहाँ पर मुझे आठ परसेंट दे रखा था, अगर उसने सौ रुपये उसके पास सौ रुपये प्रिंसिपल थे तो उसने एक, एक साल के बाद में जो अमाउंट दिया होगा वो वन जीरो एट दिया होगा, ये अमाउंट दिया होगा। इसको मैंने सॉल्व किया तो ये पच्चीस और सत्ताईस आ गया। पहले ईयर अगर उसमें पच्चीस रुपये थे तो उसने सत्ताईस रुपये हो गए होंगे एक साल के बाद में आठ परसेंट पे। तो दोनों का स्कोर स्क्वायर किया क्योंकि दो साल का दे रखा था, दो साल में ये सिक्स ट्वेंटी फाइव होगा तो ये सेवन टू नाइन होगा, बट एक्चुअली में ये अमाउंट इतना है, कितना टू नाइन वन सिक्स। तो इस अमाउंट को टू नाइन वन सिक्स बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर से। नहीं समझ में आ रहा तो इस वाले अमाउंट को इस वाले अमाउंट से डिवाइड कर दीजिए, जिससे आप इसे मल्टीप्लाई करें उसी से आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। मल्टीप्लाई करने पे आपका प्रिंसिपल आ जाएगा और जैसे ही प्रिंसिपल आ जाएगा तो ये नाइन परसेंट रेट ऑफ interest दे रखी है और थ्री ईयर दे रखा है, यानी कि twenty seven, twenty seven by hundred से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका सिक्स सेवन फाइव आंसर आएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय भारत।